हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EducaTion Adda 99 पे। दोस्तों यहाँ पर cg iti का फोर्थ अंतिम मेरिट लिस्ट जारी किया जा चुका है। यहाँ पर हम अंतिम मेरिट लिस्ट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो शेड्यूल जारी किया गया था cg iti का, उसके अनुसार फोर ही मेरिट लिस्ट जारी किया जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर ये फोर्थ मेरिट लिस्ट, अंतिम मेरिट लिस्ट आप कैसे चेक कर सकते हैं और क्या फिफ्थ मेरिट लिस्ट भी जारी हो सकता है, इसी के साथ यहाँ पर अब डायरेक्ट एडमिशन आप कैसे ले सकते हैं, या फिर दोस्तों नया ऑनलाइन फॉर्म कब से डलेगा, जो कैंडिडेट नहीं डाल पाए हैं क्या उनको फिर से मौका मिलेगा, इन सभी विषय पर हम आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले मेरिट लिस्ट में नाम कैसे देखना है जानते हैं। तो मेरिट लिस्ट में नाम चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल से कोई सा भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है, फिर इस प्रकार से cg ITI search कर लेना है। जैसे ही आप ये सर्च करते हैं फिर देखेंगे cg ITI लिखा हुआ आ जाता है सबसे टॉप में, इसी पर आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे इस प्रकार से बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, जिनमें एक ऑप्शन थर्ड नंबर पर ऑनलाइन एप्लीकेशन 2024 का देखने के लिए मिलेगा, इसी पर क्लिक कर लेना है। यहीं से आप देख पाएंगे मेरिट लिस्ट। ठीक है, अब इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाता है। तो देखिए मेरिट लिस्ट में नाम देखने के लिए आपको यहाँ से अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड को डालकर और यहाँ पर ये कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन करके आप देख सकते हैं। ठीक है, और अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए होंगे तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपना मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड डालकर पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ से लॉगिन करके आगे मेरिट लिस्ट पहले चेक करते हैं। तो यहाँ पास मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल लेंगे। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड और ये कैप्चा कोड भी आप यहाँ पास इंटर कर लेते हैं। इसके बाद सिंपली से आपको यहाँ से सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पास आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से आपका डिटेल देखने के लिए मिल जाएगा, आपका मोबाइल नंबर, आपका फादर नेम वगैरह। ठीक है, इसको आपको सिंपली से स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक माई अलॉटमेंट या मेरा आवंटन का ऑप्शन दिखेगा, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पर सेलेक्ट मेरिट लिस्ट का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर फोर्थ मेरिट लिस्ट जारी किया जा चुका है। ठीक है, इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर फाइव जी ट्रेड के लिए भी अलग से आप इसमें सेलेक्ट करके देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम फोर्थ मेरिट लिस्ट सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद थोड़ी देर आपको वेट कर लेना है। फिर देखेंगे दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर फोर्थ मेरिट लिस्ट ओपन होकर आ जाता है। और अगर दोस्तों आपका नाम मेरिट लिस्ट में आ गया है तो यहाँ पर सेलेक्टेड लिखा हुआ आ जाता है, और अगर मेरिट लिस्ट में आपका नाम नहीं आया है तो कुछ इस प्रकार से not selected लिखा रहेगा। ठीक है, और नीचे में आपको कौन सा कॉलेज वगैरह मिला है वो सब आप यहाँ से देख पाएंगे और अपने कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकेंगे। अब मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आ जाता है तो दोस्तों यहाँ पर जो शेड्यूल जारी किया गया था उसके अनुसार यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर दिया गया था फोर्थ मेरिट लिस्ट के लिए डेट है। ठीक है, उससे एक दिन पहले ही यहाँ पर जारी कर दिया गया है। अब जिन जिन कैंडिडेट का यहाँ पर नाम आ गया है वो सभी कैंडिडेट यहाँ पर 1 अगस्त से लेकर यहाँ पर 3 अगस्त तक एडमिशन लेने के लिए अपने संबंधित कॉलेज में चले जाना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर चतुर्थ सूची में जो डाटा है वो चिप्स के पोर्टल पर तीन आठ को यहाँ पर अपडेट कर दी जाएगी। तो देखिए यहाँ पर जो शेड्यूल जारी किया गया था उसके अनुसार यहाँ पर फोर्थ मेरिट लिस्ट तक ही जारी किया जाना है, ठीक है। और इस अनुसार यहाँ पर ये फोर्थ मेरिट लिस्ट भी जारी किया जा चुका है और ये अंतिम मेरिट लिस्ट है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर और भी रिक्त सीट बचता है तो इसके लिए यहाँ पास अलग से एडमिशन लिया जाएगा, बोला जा सकता है यहाँ पर डायरेक्ट एडमिशन, या फिर दोस्तों ज़्यादा ही सीट रिक्त बचता है तो इसके लिए नया फॉर्म ऑनलाइन चालू किया जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों आप सभी आईटीआई में एडमिशन के लिए फिर से नया रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे और जिन कैंडिडेट ने अभी तक फॉर्म नहीं भर पाए हैं उनको भी यहाँ पर मौका दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही इसके लिए कोई अलग से नोटिस जारी किया जाता है तो उसके ऊपर दोस्तों हम एक अलग से वीडियो बनाकर बिल्कुल आप सभी को जानकारी देंगे। आप सभी एकदम निश्चिंत रहिएगा। बस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा आगे आने वाली अपडेट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर नया फॉर्म डालाएगा तो नया मेरिट लिस्ट भी जारी किया जाएगा। सारी अपडेट आप सभी को लगातार हम देते रहेंगे, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में यही सारी जानकारी देनी थी। चलिए फिर से मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो लेकर, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।